हलो फ्रेंट्स मैं आपका दोस्त राउल गनवीर अगर आपने ये नियम मान लिये तो आपके जीवन में कोई प्राब्लम नहीं होगी और खुद ही आप अपने आपको पैचान नहीं पाँगे तो चलो इस नियम के बारे में बात करते हैं आज हम अपने जीवन के छोटे छोटे नियम से अपने जीवन में बहुत बड़े बड़े बतला ला सकते हैं छोटे छोटे रूल इसे अपना बहुत भाइदा होता है जिसके जीवन में कोई रूल नहीं कोई डिसिप्लेन नहीं उसका पूरा जीवन कर्भूजन से ही जाता है और ऐस इसे इंसान को कुछ समझ नहीं आता कि उसे क्या करना है यही रूल ही हमें एक अलग ही रहा मिलती है अगर यह नियम नहीं तो हम अपने जीवन के दिशाई बदल जाती है और यह नियम अपने को बांद के रखने के लिए नहीं है इसलिए है कि हमें कुछ बाते समझ में आ सके कोई भी प्रापलम में पड़े नहीं और कोई प्रापलम आए भी तो उससे अच्छे से हैंडल कर सके इसलिए होते हैं सिनियम बहुत सारे नियम का बदला अपने जीवन में होता है और आपको भी लगता होगा कि आप अपने जीवन में खुष रहे आपके life में कुछ अलग हो और ये ना लगे कि मुझे अब क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए ऐसे नियम होते हैं तो नियम नमबर एक है अगर आपके past में कुछ हुआ होगा तो उसे वही छोड़ दो जहां ये हुआ है अपने past को याद करके रोते रहते हैं वो अपने आज में कभी खुश नहीं रह सकते इसलिए जो जहां हुआ है उसे वही छोड़ दो नियम नमबर दुसरा इस पे चलते हैं कभी भी ये मत सोचना की लोग आपके बारे में क्या सोचते है अगर हमें कोई काम करना चाहे तो हम सोचते हैं कि ये क्या बोलेगा वो क्या बोलेगा लोग क्या बोलेंगे इसके बारे में सोचते हैं अपने घर में लोग ही बोलते हैं कि तू ये काम करने वाला है ना तो लोग क्या बोलेंगे तो हम भी सोचने लग जाते हैं कि हाँ लोग क्या बुलेंगे घरवाले क्या बुलेंगे लेकिन वो सोचना बिलकुछ छोड़ दो कि लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे लोग तुमारे बारे में सोचेंगे तुम अपने बारे में कब सोचोंगे लोग तुम कुछ भी कर लो फिर भी बोलेंगे ऐसा कर रहा है क्यों कर रहा है फिर ऐसा कर रहा है तो ऐसा क्यों किया ऐसे बोलेंगे इसलिए जो आपको अच्छा लगे वही किजिए क्योंकि आपको मालूम है कि आप अपना बेश्टी करने वाले हो तो वही किजिए तो ऐसे छोटे छोटे नियम होते हैं नियम नमबर हम तिसरे पे चलते हैं कभी कभी हम सोचते नहीं हैं और ऐसा कोई हो जाता है अपने लाइप का सबसे बड़ा प्रॉब्लम सामने आ जाता है कभी सोचते ही नहीं कि ऐसा भी हो सकता है लेकिन ऐसा हो जाता है और ऐसे समय हम पूरे तरीके से तूट जाते है अगर आपके life में ऐसा problem आए तो हारना नहीं आए ये समय भी चला जाएगा लेकिन जरुरत होती है उस समय को समय देने की इसलिए life में जब भी कोई problem होना तो उसे time जरूर दो जैसा आया वैसा जाएगा भी अगर आप अपने खरब समय में उसे खुशी से जाने दोगे तो उस समय आपका खुशी का समय भी उतनी ही पास आएगा आज बुरा दिन है तो कल अच्छा दिन जरूर आएगा तो चौते नियम पे चलते है आपको जो कुछ करना है जो कुछ पाना है वो ठान के रखे हो ठान के मत रखो उसे कोशिश करने के बारे में भी सुझो अगर आपने वो ठाना की मुझे ऐसा करना है कब करना है यह आपको भी नहीं पाता है और मैं करूँगा करूँगा ऐसा ही मत करो स्टार्ट करना है न तो अभी से करो समय देखते मत रहो यह टाइम आएगा और मैं सुरू करूँगा अगर आपको लगता है कि मैं कर सकता हूँ तो अभी से करो, अपने उपर पुरा भरसा रखो, प्रस करो और चालो करो अगर आपको लाइप में बहुत कुछ मिलना है आपको बहुत कुछ लेना है आपके बहुत खौब होंगे सभी की होते है और कुछ ना कुछ लेना होता है तो उसके लिए पहले कमाना शिखो investment करना शिखो पैसे जमाना शिखो अगर आपके पैसे जमा नहीं जमा नहीं और उसे टिकाना इसमें बैलेस नहीं कर सकते तो आप पैसे के मामले में कभी भी खुश नहीं रह पाऊंगे इसलिए पैसे टिकाना से ये सिखना जिरूरी है कि किस परकार से हम बैलेस करें और मेरा वीडियो कैसा लगा जरूर बताएए लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए और सेर करना ना भूले ऐसे मैं आपके लिए वीडियो बनाता रहूंगा ओके बाए दोस्तो